Hi guys, welcome to my channel beauty and fashion guide. मैं हूं मौसमी और मैं आज आपके साथ सोयाबीन के बारे में बात करने वाली हूं। सो गाइस, सोयाबीन जो होता है वो हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। उसके साथ साथ सोयाबीन हमारे स्किन के लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि सोयाबीन हमारे स्किन को हाइड्रेट करने में हमारी मदद करते हैं, हमारे स्किन को मॉइस्चराइज करने में हमारी मदद करते हैं और हमारे स्किन को सॉफ्ट एंड स्मूथ बनाने में हमारी मदद करते हैं। लेकिन इस सोयाबीन को हम डायरेक्ट तो अपने स्किन पर अप्लाई नहीं कर सकते हैं, इसलिए मैं आज आपके साथ एक moisturizing lotion शेयर करने वाली हूँ जो सोयाबीन के गुणों से भरपूर है और बताने वाली हूँ कि अपने स्किन को सॉफ्ट एंड स्मूथ बनाने के लिए आप इस लोशन को किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। और क्योंकि ये moisturizing lotion डर्माटोलॉजिकली टेस्टेड है और पैराबन फ्री है, इसलिए इसमें कोई भी साइड इफेक्ट्स वगैरह नहीं है और इसको लड़का लड़की दोनों ही ईजिली यूज़ कर सकते हैं। तो फिर चलिए बिना रुकर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और इस तरफ जो लाल कलर की सब्सक्राइब बटन है उसे भी प्रेस कर देना। सो आप लोगों को तो पता ही है कि मैं ऐसे किसी प्रोडक्ट को आप लोगों के साथ शेयर नहीं करती, पहले मैं उसे खुद यूज़ करती हूँ, उसके बाद उसको आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। सो मैं आज आपके साथ जिस प्रोडक्ट को शेयर करने वाली हूँ वो है ये MOD Daily Moisturising Lotion. आप लोग देख सकते हैं कुछ इस तरीके से। चलिए पहले बात कर लेते हैं इसके प्राइस, क्वांटिटी और पैकेजिंग के बारे में। सो, इस moisturizing lotion का जो प्राइस है वो है फोर हंड्रेड रुपीज़, वो यहाँ पर दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं फोर हंड्रेड रुपीज़। और इसका जो क्वांटिटी है वो है थ्री हंड्रेड एम एल, वो यहाँ पर दिया हुआ है छोटा छोटा करके, आप लोग देख सकते हैं थ्री हंड्रेड एम एल। और इसका जो पैकेजिंग है वो कुछ इस तरीके से एक प्लास्टिक के बॉटल में है और ऊपर यहाँ पर पंप फॉर्म दिया हुआ है। हमें जब हमारा जो लोशन है उसको निकालना है तो इसको इस तरीके से पंप करके निकालना है। लेकिन उसके अलावा मैं आप लोगों को बता दूं, ढक्कन के ऊपर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है ओपन और यहाँ पर लिखा हुआ है स्टॉप, आप लोग देख सकते हैं। जब हमें इसको ओपन करना है तो इस तरीके से इसको ओपन कर लेना है और लोशन को निकाल के यूज़ कर लेना है। उसके बाद इसको इस तरीके से घुमा के इसको स्टॉप कर देना है ताकि हमारा जो लोशन है वो बेफालतू में वेस्टेज ना हो। और इसका जो नाम है वो है MOD Daily Moisturising Lotion, आप लोग देख सकते हैं। और इसका जो मेन इंग्रेडिएंट है वो है सोयाबीन, इसलिए यहाँ पर लिखा हुआ है विथ सोयाबीन। लेकिन ये जो moisturizing lotion है ये एक और वेरिएंट में अवेलेबल है, वो है लिकोरिश। और इसका जो क्लेम है कि ये क्या-क्या करता है, ये हमारे रिड्यूस एक्नी इफेक्ट वो यहाँ पर दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। हमारे स्किन से एक्नी इफेक्ट को, ageing effect को दूर रखता है और हमारे स्किन को टाइटनिंग करता है, आप लोग देख सकते हैं।
और जो तीसरा है वो है स्मूथ एंड रेडियंट स्किन बनाने में हमारी मदद करता है, जो थर्ड पॉइंट है। और ये जो लोशन है ये है फॉर ऑल स्किन टाइप, वो यहाँ पर लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं फॉर ऑल स्किन टाइप, यानी अगर आप लोगों का स्किन ड्राई है तो भी आप लोग इसको यूज़ कर सकते हैं और अगर आप लोगों का skin normal to combination skin है तो भी आप लोग इसको ईजिली यूज़ कर सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। और ये जो बॉडी ये जो moisturizing lotion है ये है no paraben, no sulphate, no toxic और है क्रुएल्टी फ्री, जो एक बहुत अच्छी वाली बात है। यहाँ पर पीछे सब दिया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। और इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स दिए हुए हैं वो भी पीछे यहाँ पर दिया हुआ है, आप लोग चाहे तो यहाँ से पढ़ सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। और इसका जो टेक्सचर है वो मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। सो इसका जो टेक्सचर है आप लोग देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से एकदम क्रीमी फॉर्म में है, आप लोग देख सकते हैं। और इसका जो फ्रेगरेंस है, इसका जो फ्रेगरेंस है वो बहुत ही ज़्यादा प्यारा है, एकदम लाइट एंड माइल्ड वाला फ्रेगरेंस है। ये ना ही सिर्फ हमारे स्किन को सॉफ्ट एंड स्मूथ बनाएगा, हमारे स्किन को 48 आवर तक मॉइस्चराइज रखेगा, बल्कि इसको अप्लाई करने के बाद हमारे स्किन पर एक अच्छा सा माइल्ड सा फ्रेगरेंस भी छोड़ के जाएगा। अब चलिए देख लेते हैं इस moisturizing lotion को यूज़ कैसे करना है। सो, इस moisturizing lotion को यूज़ कैसे करना है उसके पहले मैं आप लोगों को बता दूँ कि एक moisturizing lotion को किस तरीके से यूज़ करना है वो तो हम सभी को पता है, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देती हूँ। इसको थोड़ा सा अपने हाथों पर लेना है, थोड़ा सा ही लेना है। ये थोड़े से क्वांटिटी में बहुत अच्छा काम करता है, इसलिए इसको थोड़ा सा क्वांटिटी में लेना है और इसको ऑल ओवर अपने हाथों पर, अपने लेग्स पर, अपने बैक पर, अपने गर्दन पर, अपने फेस पर आप लोग इजीली इसको अप्लाई कर सकते हैं। और इसको अप्लाई करने के टाइम अपने ऑल ओवर बॉडी पर या हाथों पर इसको इस तरीके से रगड़ना नहीं है, इसको सिर्फ जेंटली मसाज करके अपने ऑल ओवर स्किन पर इसको फैला देना है कुछ इस तरीके से। ये तुरंत बाद ही हमारे स्किन पर एकदम एब्जॉर्ब हो जाएगा, आप लोग देख सकते हैं। और ये चिपचिपा बिल्कुल भी नहीं है, बहुत ही ज़्यादा इसका जो टेक्सचर है बहुत ज़्यादा अच्छा है, ये चिपचिपा बिल्कुल भी नहीं है और हमारे स्किन पर एकदम तुरंत ही ये आप लोग देख सकते हैं एकदम तुरंत ही ये हमारे स्किन पर एब्जॉर्ब हो गया है। और मेरे हाथों पर वाइट तरह की जो पैचेस हो जाते हैं वो भी नहीं पड़ रहे हैं, क्योंकि इसका जो टेक्सचर है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और ये जो moisturizing lotion है ये हमारे स्किन को 48 आवर तक हाइड्रेशन देता है। मैंने इसको खुद यूज़ किया है और मैं आप लोगों को बोल रही हूँ कि ये जो moisturizing lotion है ये सच में हमारे स्किन को 48 आवर्स तक मॉइस्चराइज़ करता है, जो एक बहुत अच्छी वाली बात है। हमारा इसको लगाने के बाद हमारा जो स्किन है वो बिल्कुल भी ड्राई नहीं होता और इसका जो फ्रेगरेंस है ये भी बहुत लॉन्ग लास्टिंग है, हमारे स्किन पर बहुत देर तक रहता है, जो एक बहुत अच्छी वाली बात है। और सोयाबीन जो होता है, जो इसका मेन इंग्रेडिएंट है, सोयाबीन हमारे स्किन को हाइड्रेट करने में, मॉइस्चराइज़ करने में, हमारे स्किन को सॉफ्ट एंड स्मूथ बनाने में हमारी मदद करता है, जो कि इसका मेन इंग्रेडिएंट है। सो गाइस, अगर आप लोग चाहें तो इस moisturizing lotion को इजीली परचेस कर सकते हैं। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप लोग चेक कर लेना। सो गाइज़, अगर आप लोगों को मेरा आज का ये moisturizing lotion वाला वीडियो पसंद आए तो मेरे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और आप लोगों को आज का ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आप लोगों को किसी और दूसरे प्रोडक्ट के लिए जानकारी चाहिए तो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और इस तरफ जो लाल कलर की सब्सक्राइब बटन है उसे भी प्रेस कर देना और पास में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर देना ताकि आप लोगों को नेक्स्ट वीडियोज़ की अपडेट मिलती रहे। मेरे इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू.